लखीमपुर की तस्वीर आपने देख लिए आपको बताएं कि लखनव उत्तर से सपा प्रत्याशी पूजा शुकला पहली बार चुनावी मैदान में हैं और हमारे यूपी बियोरोची वेरिश पांडे ने उनसे बात किये और इस दोरान उन्होंने प्रशासन पर सपा एजेंट्स को बाहर करने का रोप लगा दिया है और लखनव की सबसे कम उम्र की उमिद्वार समाजवादी पार्टी की 26 साल की पूजा शुकला हमारे साथ है जो उत्तरी से प्रत्याशी है जी आज मद्दान हो रहा है बड़ी संख्या में लोग आशरवाद दे रहे हैं निरंतर और मेरे लिए कुशी की बात है कि मेरा पहला चुनाओ है और मुझे इतनी माताओं बहनों वजर्गों से और युवासातियों से आशरवाद मिल रहा है और मैं यह बताना चाहूँगी कि लेकिन बड़े दुख की बात है कि जगा जगा पर मशीने खराब निकल रही है जगा जगा पर हमारे लोगों को एजेंटों को बार कर दिया जा रहा है अभी यहीं की बात मैं करूँ तो माहरी शी विद्धा मंदिर में भी ऐसा हुआ हमारी एजेंट सुबह से खड़े थे इनको अंदर नहीं एजेंट बनाए जा रहा था बहुत बहुत बाद विवाद के बाद यहाँ पर इनको एजेंट बनाए गया है बाइस चुनाओं करने की कोशिच की जा रही है लेकिन अपार जिन समर्तन मिल रहा है और मुझे लगता है कि 2022 में दुल्दासमार्ज को परणाम आने वाला है विजस उनिश्चत लड़कियों की सुरक्षा बारती जन्ता पार्टी का मुख एजेंडा है तो लड़कियों की सुरक्षा उन्होंने दिया है तो फिर तो समाजवादी पार्टी कैसे बुकाबला गया पूरे उत्तर प्रदेश के अंदर महिलाओं ने देखा है पूरे उत्तर प्रदेश के किसी से चुपे नहीं है और युवाओं का साथ युवाओं का साथ तो हैं मैं खुद भी युवाओं हूं मेरे युवाओं भाई मेरी बेहन सब मेरे साथ है बुजर्गों का आशिरवाद सुबा से मिलना शुरू हो गया है युवाओं का साथ मिलना शुरू हो गया है निश्